आप लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं।
लोकसभा चुनाव पूरे हिंदुस्तान में congress लड़ रही है। Rajasthan में 25 सीटों पे हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और अच्छे चुनाव लड़ेंगे और अच्छी संख्या में जीत के आएंगे। तो 80 करोड़ लोगों को अनाज तब दे पा रहे हैं मोदी जी, तब राइट टू फूड हम लेकर के आए थे।
आपका सपना क्या है कि मैं अध्यक्ष और मेरे अध्यक्ष काल को इसलिए याद किया जाए?
मेरा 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 सपना यही है कि ये जो झूठे वादे करते हैं, जुमले गढ़ते हैं, देश को नुकसान कर रहे हैं, लोकतंत्र को कमज़ोर कर रहे हैं, इनसे देश को छुटकारा दिलाने के लिए ईमानदारी के साथ में कड़ी मेहनत करनी चाहिए, अपनी बात स्पष्ट रूप से जो सही बात है वो रखनी चाहिए और मेहनत करके लोगों का दिल जीतना चाहिए।
नमस्कार, News24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर मीना शर्मा और आज News24 के मंथन में हमारे साथ हैं Rajasthan के उभरते चमकते दमकते नए सितारे, Rajasthan congress के अध्यक्ष Govind Singh Dotasra जी।
नमस्कार,
नमस्कार Govind Singh Dotasra जी, स्वागत है आपका News24 पर।
Thank you.
विधानसभा की जंग चार बार जीतने के बाद लोकसभा के मैदान की तैयारी कर रहे हैं आप,
बिल्कुल 100%।
यानी कि आप लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं।
लोकसभा चुनाव पूरे हिंदुस्तान में congress लड़ रही है। Rajasthan में 25 सीटों पे हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और अच्छे चुनाव लड़ेंगे और अच्छी संख्या में जीत के आएंगे।
यानी कि लोकसभा चुनाव में पार्टी बड़े नेताओं को Rajasthan के ashok gehlot, Govind Singh Dotasra, sachinpilot और भी जो बड़े नाम हैं, हरीश चौधरी, उन सबको चुनाव लड़वाने की तैयारी कर रही थी, कर रही है, लेकिन आप चुनावी मैदान में जाने को तैयार नहीं हैं।
आप कैसे कह सकते हैं ये? जो चुनाव लड़ता है लोकसभा का वो बड़ा चेहरा ही होता है, जनता उसको चाहती है, हमारे सर्वे में उनका नाम आता है, वो लड़ने के लिए पूरा पूरे तरीके से प्रिपेयर होता है, तभी तो एमपी का चुनाव लड़ता है, वरना तो आदमी पार्षद का चुनाव भी लड़ता है तो सात बार सोचता है। इसलिए सर्प के बच्चे का कोई न छोटा है न बड़ा है, जहर उसमें बराबर ही होता है। जो चुनाव जनता चाहती है, लोग जिसको चाहते हैं, वो चुनाव लड़ता है, वो हमारे लिए किसी भी पार्टी के लिए वो सब बड़े चेहरे होते हैं।
जी, तो बड़े चेहरे बनाने की तैयारी में हैं Govind Singh Dotasra जी, खुद दिल्ली आने की तैयारी नहीं कर रहे हैं।
नहीं, दिल्ली तो बैठा ही हूं, आज मैं दिल्ली में ही हूं।
पार्टी के अध्यक्ष के नाते आप दिल्ली बैठे हैं, सांसद बनकर जब संसद में आएंगे,
अगर पार्टी, पार्टी कहेगी कि चुनाव लड़ना है, जनता जिताएगी, तो वो दिन भी दूर नहीं कि जब हम दिल्ली में आपके साथ बैठेंगे।
लेकिन आपका अनुभव स्थानीय है, विधानसभा का है, इसलिए थोड़ा दिल्ली से डरते हैं।
नहीं नहीं, ऐसा कोई नहीं है। राजनीति में जो व्यक्ति रहता है वो चुनाव लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहता है, उसको तैयार रहना भी चाहिए, उसका आत्मबल मजबूत होना चाहिए। और मैं समझता हूं कि राजनीति के इस क्षेत्र में जहां भी जिस रूप में भी जिस पार्टी की विचारधारा को आप आगे बढ़ा रहे हो, उस विचारधारा में जो पार्टी हाईकमान होता है वो जिसको कहता है कि आप ये काम करिए, आपको ये जिम्मेदारी दी जाती है, तो वो जिम्मेदारी उसको सहर्ष, अ, उठानी भी चाहिए और उठा भी रहे हैं। गोविंद डोटासरा शिक्षा राज्य मंत्री था, इंडिपेंडेंट चार्ज, पार्टी ने कहा प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व आपको दिया जाता है, प्रदेश अध्यक्ष के तौर के ऊपर काम कर रहे हैं। हमारी सरकार नहीं आ पाई, वोट प्रतिशत हमारा अच्छा रहा उनचालीस परसेंट, पहले से भी सोलह लाख वोट हम ज़्यादा लेके आए। पार्टी ने फिर कहा कि आपको कंटिन्यू, अ, पार्टी के संगठन पे काम करना है प्रदेश अध्यक्ष के तौर पे, तो मैं, मेरी जिम्मेदारी जो भी मुझे दी गई है उसका निर्वहन अच्छे तरीके से कर रहा हूँ।
बिल्कुल, अध्यक्ष के रूप में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के रहते हुए इससे पहले भी Rajasthan ने बहुत सारे अध्यक्ष देखे, लेकिन चुनाव में जब गए तो जमानत जब्त हो गई। लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा उन नेताओं में हैं जो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की छत्र छाया में रहते हुए भी अपना कद आगे बढ़ाने में कामयाब हुए। डोटासरा जी, कौन सा चुनावी नुस्खा अपनाया आपने?
नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए, जो हमारे सीनियर लीडर होते हैं, बुजुर्ग होते हैं, उनके अनुभव का आप लाभ लें, उनका आशीर्वाद लें, कड़ी मेहनत करें, जनता के बीच में अपने आप को बनाए रखें, जनता क्या चाहती है उसके मुताबिक आप लोग, अ, अपनी आवाज़ भी उठाएं और विकास का काम अगर सरकार है तो वो भी कराएं। तो मैं समझता हूं कि जनता निराश नहीं करती, और जनता निराश नहीं करती तो जो भी लीडरशिप है वो उसको एक्सेप्ट भी करती है और उसको आगे भी बढ़ाती है।
गोविंद सिंह डोटासरा जी, अध्यक्ष बनने के लिए आप किसको धन्यवाद देते हैं, अशोक गहलोत को या सचिन पायलट को Rajasthan की राजनीति में?
आ, मेरे पार्टी आला कमान को धन्यवाद देता हूं कि जो परिस्थितियां जो पैदा हुई आप सब उससे आओ भली भांति परिचित हैं, और उसमें मुझे कहा गया कि आपको ये काम संगठन की जिम्मेदारी लेनी है, तो मैं चार साल के लगभग हो गए मुझे, मैं, आ, मेरी जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहा हूँ।
जी, आपकी जिम्मेदारी के निर्वहन में विधानसभा चुनाव के नतीजे निश्चित रूप से गोविंद सिंह डोटासरा के पक्ष में जाते हैं। आपने congress पार्टी को जहाँ 70 सीट विपक्ष को दिलवाना आसान नहीं था, मोदी जब देश के प्रधानमंत्री वहाँ थे, तो क्या मानते हैं आपकी मेहनत उसमें बड़ा कारण थी कि आप congress विपक्ष को मजबूत स्थिति में ला पाए, या मुख्यमंत्री ashok gehlot की योजनाएं थी, या फिर बीजेपी की अंदरूनी कलह थी कि आपको फायदा मिल गया?
किसी की, किसी भी पार्टी की सरकार में आना हर उन तमाम हजारों लाखों कार्यकर्ताओं की मेहनत होती है। सरकार होती है तो सरकार की योजनाएं भी उसमें बहुत, अ, कुछ, अ, कारण होती हैं कि सरकार की हमारी योजनाएं अच्छी थी, अच्छी कैंपेनिंग हमारी थी, लोगों ने अच्छी मेहनत की, जनता खुश थी। तो सब चीज़ें मिला करके और जो हमारे नेता राहुल गांधी जी ने जो भारत जोड़ो यात्रा की थी और जिन मुद्दों को लेकर के देश में जो नफरत का जो जहर गोला जा रहा था उसको मोहब्बत की दुकान में बदलने के लिए जो यात्रा की, मैं समझता हूं कि उन तमाम मुद्दे, हमारी सरकार की गुड गवर्नेंस, हमारी सरकार की योजनाएं, हमारे सीनियर लीडरशिप की जो, अ, ब-, मैं समझता हूं कि स्ट्रेटजी, हम सब लोगों की मेहनत और जो चुनाव लड़ने वाले व्यक्ति हैं उनका अपना व्यक्तिगत भी योगदान, ये सब चीज़ें मिला करके हम उनचालीस परसेंट वोटों पे पहुंचे थे। हालांकि हम सरकार नहीं बना पाए, बट हमने अच्छा प्रदर्शन किया, अच्छा चुनाव लड़ा और, अ, मैं समझता हूं कि रिजल्ट आपके सामने है।
Govind Singh Dotasra जी, बीजेपी तीसरी बार हैट्रिक बनाने की तैयारी कर रही है Rajasthan में। 25 की 25 लोकसभा सीट पिछले दो चुनावों से बीजेपी बड़े मार्जिन से जीत रही है। क्या तैयारी है congress पार्टी की, congress अध्यक्ष की प्रदेश के?
देखिए, हमारे एक कहावत है कि काठ की हांडी एक बार चढ़ती है, दोबारा नहीं, लेकिन दो बार चढ़ गई, अब तीसरी बार नहीं चढ़ेगी।
दो बार तो चढ़ चुकी,
मैं आपके चैनल के माध्यम से, इस शो के माध्यम से कह के जा रहा हूं, हंड्रेड वन परसेंट वो चीज़ें अब ख़त्म हो चुकी हैं। पच्चीस जीरो का कोई स्थान नहीं है। बहुत अच्छी संख्या में हमारे यहाँ से लोकसभा में congress के सांसद जीत करके आएंगे और इंडिया अलायंस केंद्र में सरकार में आएगा।
कैसे लाएंगे 25? Rajasthan में इंडिया अलायंस, congress को congress को कितनी सीट?
नहीं तो कोई मो-, मोदी जी के भाषण से तो चार सौ आनी नहीं है, तीन सौ सत्तर और चार सौ का जो जुमला दे रहे हैं, तो ये पंद्रह लाख का भी दिया था और दो करोड़ की, अ, लोगों को प्रतिवर्ष नौकरियों की भी दिया था।
तो आपके टेलीविजन चैनल पे क्लेम करने से आपकी आ जाएगी?
नहीं, क्यों नहीं है? तो मोदी जी के, के क्लेम करने से चार सौ आ जाएगी तो, तो क्लेम, अ, विल पावर होना चाहिए आदमी में, और विल पावर और जनता के बीच में अगर हम बने रहेंगे तो निश्चित रूप से रिजल्ट आएगा।
रोड मैप क्या है आपके पास Govind Singh Dotasra जी?
रोड मैप, रोड मैप तो रोड मैप हमारा,
तब तब जब आपकी पार्टी आंतरिक क्लेश से उबर नहीं पा रही है, आपके पास क्या रास्ता है? कैसे कैंडिडेट्स? आज तक आपकी बीजेपी की पहली लिस्ट आ चुकी है, दूसरी किसी भी समय आ जाएगी, आपकी लिस्ट का कोई अता पता नहीं है।
पहली बात तो मैं स्पष्ट करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि हमारी पार्टी में स्टेट पे या सेंटर में कोई अंतरकलह नहीं है। अंतरकलह भारतीय जनता पार्टी में है। नितिन गडकरी जी की कहां पर टिकट अटकी पड़ी है आप सबको पता होगा। खट्टर जी का आज इस्तीफा ले ही लिया होगा। और भी कई कारण हैं, अगर आप पूछेंगे तो मैं लंबी फेरियस है। तो अंतरकलह इनमें है। यहाँ से नाम Rajasthan के मुख्यमंत्री का किसी का जाता है, वहाँ पर्ची चेंज होती है और होटल से विधायक दल की बैठक में आते आते पर्ची दूसरी चेंज हो जाती है। तो ये अंतरकलह है, हमारे यहाँ कोई अंतरकलह नहीं है। और मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो रोड मैप है वो 10 साल इन्होंने जो वादे जनता से किए थे उन वादों में से एक भी वादा उन्होंने पूरा नहीं किया। न कोई महंगाई ये कम कर पाए हैं, न बेरोजगारों को रोजगार ये दे पाए हैं, न कोई ऐसा कानून लेकर के आए जिससे देश के लोगों का भला हो।
तो आप, आप, आपका मानना है कि आप सिर्फ मोदी विरोध से चुनाव जीत जाएंगे?
नहीं नहीं, दोनों चीजें देखिए, एक किसी का केवल विरोध करना अपनी सफलता नहीं हो सकता। हमको हमारी चीजें बतानी पड़ेगी कि देखिए जब 10 साल यूपीए सरकार थी तो right to education bill, food security act, MNREGA, काम का अधिकार, ये कानून बनाए। और मोदी जी ने जी
आपको लगता है Govind Singh Dotasra जी, आज का युवा, आज का युवा जिसकी उम्र 18 साल से 25 साल के बीच है, आप उसे 10 साल पीछे लेकर जाएंगे कि आपकी सरकार ने क्या किया था, और आप उसे समझा पाएंगे कि मोदी के खिलाफ वोट दे वो आपको?
नहीं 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 नहीं, मैं 10 साल पीछे नहीं ले जा रहा हूं, मैं मोदी जी की बात के ऊपर ही बात कह रहा हूं। मोदी जी कह रहे हैं कि मैं 80 करोड़ लोगों को अनाज दूंगा, तो 80 करोड़ लोगों को अनाज तब दे पा रहे हैं मोदी जी जब राइट टू फूड हम लेकर के आए थे। इन्होंने तो नोटबंदी की है, इन्होंने तो केवल महिला आरक्षण की बात की है जो बिल पास करके राष्ट्रपति के हस्ताक्षर होने के बाद में पता नहीं, पता नहीं कब लागू होगा।
इस देश में गोविंद सिंह डोटासरा जी, इस देश में सबसे लंबे समय तक शासन congress पार्टी ने किया, लेकिन आरक्षण का बिल पास बीजेपी ने किया, ये पूरा देश जानता है।
बिल्कुल, कब लागू होगा,
अब कब लागू होगा उसका जनता पूछेगी सवाल, या आप पूछिए, आप बनाइए मुद्दा।
कब लागू? पूछ रहे ना, पूछ रहे ना, हिंदुस्तान में या किसी भी विश्व की किसी देश में ऐसा कानून बना हो जो राष्ट्रपति के साइन के बाद में कब लागू होगा इसका किसी को पता नहीं है।
आरक्षण बिल पास हुआ है,
और आज जो सीए लागू करने की बात कर रहे हैं ये 2019 में पास हुआ था, तो 2019 का आप चुनाव के 10 दिन पहले ला रहे हैं, 4 दिन पहले ला रहे हैं, तो आपकी मंशा पूरी तरीके से केवल देश के लोगों को, युवाओं को भ्रमित करने की है।
आप, आप, आप जनता को बता पाए Govind Singh Dotasra जी?
और हमारी मंशा बड़ी स्पष्ट है, हम जो कानून लेकर के आए वो कानून लागू भी हैं, उनका फायदा भी। आप बताइए, जो आ, हमारा ये जो आया थी बीमारी आई थी, कोविड आया था, अगर मनरेगा नहीं होती तो गरीब मर जाते, भूखों मर जाते। तो आप बताइए, फूड सिक्योरिटी एक्ट लागू हुआ हुआ नहीं होता तो हमारे देश के लोगों की, गरीब की क्या हालत होती। तो इस बात पे आप नहीं जाएंगे। कानून हमारे और मोदी जी उसके ऊपर अपने आप को चला रहे हैं और फिर हमारी बुराई कर रहे हैं। उनका खुद का एक कानून बता दीजिए, एक बात मुझे बता दीजिए। आप बताइए कि ये सीए 2019 के बाद में 20 में लागू होना चाहिए, आज क्यों आया ये ये हेडलाइन क्यों आज, ये छह महीने का टाइम क्यों मांग रहे हैं बैंक से, एसबीआई क्यों मांग रही है समय, आप बताइए। और आज कैसे दे देंगे? ये जून तक का समय मांग रहे थे और आज जब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया आज देना है तो इनको आज देना पड़ेगा। तो आप समझिए कि ये केवल मैनेजमेंट का खेल खेल रहे हैं, ईडी, इनकम टैक्स, सीबीआई का खेल खेल रहे हैं।
आपका मैनेजमेंट बहुत कमजोर है, congress पार्टी का मैनेजमेंट बहुत कमजोर है,
नहीं, मैनेजमेंट कमजोर की बात नहीं, आप साथ नहीं दे रहे हो, एक दो चैनल को छोड़ दो, बाकी साथ नहीं दे रहे हो, हमारी बात पहुंच नहीं पाती है।
तो आपका पार्टी का कैडर कमजोर हो गया इसलिए नहीं पहुंच पा रही।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, पहुंच नहीं पा रही है। आज मान लीजिए सौ चैनल है, पिचानवे चैनल उस बात को नहीं चलाएंगे जो बात देश के लोगों के हित में होगी, उनको ऐसी चीजें परोसी जाएंगी। आप बताइए कि जो सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार का कल वर्डिंग की है और जिस प्रकार का जजमेंट इलेक्टोरल बॉन्ड के ऊपर दिया है, वो बात नहीं चलेगी। देश के प्रधानमंत्री की तरफ से आता है कि वो पांच बजे देश को संबोधित करेंगे और वो स्लॉट आपसे खाली रखा जाता है।
आपको नहीं लगता Govind Singh Dotasra जी की नरेंद्र मोदी का मैनेजमेंट है और आपकी पार्टी का मैनेजमेंट कमजोर है?
मैनेजमेंट तो मैनेजमेंट तो पैसा दुनिया भर का, आप बताइए छह हजार करोड़ आठ हजार करोड़ कहां से क्या लाया। जब सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि इलीगल है ये पैसा, अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्कीम थी और उससे पैसा जो आ, कमाया और उसका दुरुपयोग करके अगर देश के लोगों को गुमराह किया जाए तो ये तो अब अब समझ में आ रहा है ना लोगों के कि भाई आपने जो बीजेपी के कार्यालय बनाए और जो खेल किया है तो ये कहां से किया, किस तरीके से किया।
गोविंद,
आप हर ब्लॉक, हर जिला, हर हर स्टेट के अंदर बीजेपी का कार्यालय बन गया। यही तो पैसे हैं जिसको सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि ये इलीगल है, ये असंवैधानिक स्कीम थी और इससे जो पैसा जमा कराया उसका आप बताइए कि आपने किस बलबूते पे, किस तरीके से, कहां से ये धन लिया और उसके बदले आपने क्या समझौता किया, आप बताइए। आप पूरे एयरपोर्ट बेच रहे हैं, एलआईसी बेच रहे हैं, पता नहीं क्या क्या जो हमारी पीएसयू थी उनको बेच रहे हैं, तो उसके बदले में आप क्या ले रहे हैं, ये सब कुछ सामने आ जाएगा आज पांच बजे तक।
Govind Singh Dotasra जी, आप मीडिया को कहते हैं कि ये सारी बातें मीडिया हमारी पहुंचाता नहीं है।
जी जी।
देश की पुरानी, सबसे पुरानी पार्टी का कार्यकर्ता इतना कमज़ोर हो गया है कि वो कुछ टेलीविज़न चैनल्स की आंखों की तरफ देखता है कि वही जनता को आपकी बात कन्वे करे।
नहीं नहीं नहीं, नहीं, कमजोर नहीं हुआ, लेकिन आपके पास माध्यम तो होना चाहिए। आज आपने मुझे बुलाया और इनके सबके सामने मुझे बात रखने का मौका दिया, तभी तो मैं बात कर पाऊंगा, वरना गोविंद डोटासरा को इनमें से कौन जानता था, उनके विचारों को, बात को कौन जानता था। तो आपको धन्यवाद है कि आपने मुझे बात रखने के लिए मौका दिया है और ये बेटे और बेटियां हमारी आई हैं तो ये सुनेंगे तो ये मनन करेंगे कि क्या डोटासरा ने जो बात कही उसमें दम है, या ये जो मोदी जी रोजाना चैनलों पे दिखते हैं, आप बताइए तीन साल पहले का दिया हुआ भाषण ऐसे दिखाते हैं जैसे अभी भाषण पे बोल रहे हैं, और पता लगता है ये तो विज्ञापन था तीन साल पहले का था। आज हमारे सरकार में तीन महीने पहले सरकार बनी है, जो हमने पाँच साल में खर्चा किया विज्ञापन का, उतना तो उन्होंने तीन महीने में कर दिया, और हमको कहते थे कि आप विज्ञापन दे रहे हो। तो बात यह है कि देश के लोगों के बीच में मीडिया ही एक ऐसा साधन है जिसके माध्यम से सही बात आ सकती है, और वो सही बात अगर नहीं आएगी तो आ, आज किसको फुर्सत है कि वो आ, सर्च करे और सही चीज का पता लगाए।
तो गोविंद सिंह डोटासरा के अध्यक्ष बनकर सफल होने में मीडिया की भूमिका है।
Hundred one percent, hundred one percent. क्यों कि जो चौदह से अठारह के बीच में मैंने जो प्रतिपक्ष में रह करके मुख्य सचेतक के रूप में काम किया, और मीडिया ने हंड्रेड वन परसेंट उस टाइम जो सही था, हम तो इक्कीस ही थे, उस इक्कीस को और हमारे संघर्ष को दिखाया तो मैं दिख गया। और मैं जो बात जिस तरीके से बेबाकी से कहता हूं, ईमानदारी के साथ में बात कहता हूं, वो बात मीडिया लेता है, और लेता है तो निश्चित रूप से लोगों के बीच में जाती है। लोग अपना परसेप्शन सेट करते हैं कि कौन आदमी कैसा सही बोल रहा है, किस तरीके से बोल रहा है, बेबाकी से बोल रहा है, तो मैं समझता हूं कि वो उसको लाइक करते हैं। ये जो युवा बैठा है ना, ये चाहता है कि सही बोलो और जोर से बोलो, और जो ठरके से बोलता है उसकी बात को सुनते हैं।
तो जोर से बोलने से, जोर से बोलने से, ठरके से बोलने से सच बदल जाता है क्या?
नहीं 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 नहीं, जैसे मोदी जी जोर से बोलते हैं, एक झूठ को सौ बार बोलते हैं तो लोगों को सच्चा लगने लग जाता है। लेकिन अगर सही बात को भी आप किसी चैनल के माध्यम से या मीडिया के माध्यम से नहीं दिखाने दोगे तो फिर सही बात कहां से आएगी?
तो पेपर लीक और आरएएस में आपके परिवार के लोगों की भर्ती पर आपने सौ बार ये बोल के कि गलत बोल रहे हैं, सही बोल दिया, सही कर दिया उसको।
नहीं, सही कहां कर दिया?
तो
उनकी उनकी हिम्मत है तो कराओ ना, डबल इंजन की सरकार है। ये गोविंद डोटासरा तो यहीं बैठा है, अगर, अगर मैंने, मेरे परिवार ने, मेरे किसी रिश्तेदार ने एक पैसा भर भी या एक आलपिन की नोक जितनी भी बेईमानी की है, तो क्या मेरे को इस तरीके से शेर की तरह दाड़ने देंगे? ये मेरे को घर में नहीं घुसा देंगे, जेल में नहीं घुसा देंगे?
अच्छा, आज, आज, आज जरा सबके सामने गोविंद जी, गोविंद जी जरा सबके सामने बता दीजिए।
तो बेईमानी करेगा वो मरेगा। बहन जी, मीना जी, जो जहर खाएगा वो मरेगा ना, जहर के अंगुली नहीं लगाई, जीभ के लगाए नहीं, वो मरेगा कैसे? मैं पेपर लीक में अगर मेरा कोई रोल हो जाता तो आप बताइए, पूरे हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं, उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं, हरियाणा में हो रहे हैं, कल परसों उत्तर प्रदेश में हुआ तो मुख्यमंत्री और मंत्री ने इस्तीफा दिया है क्या? क्या वो जेल जाएँगे क्या? मैं तो नहीं कहता कि उन्होंने बेईमानी की होगी। ये गैंगें पनप गई। हम बार-बार कहते हैं पूरे देश में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। बेरोजगारी के बाद में अगर कोई बात है तो वो पेपर लीक है और इसके ऊपर हमने कानून बनवाया, लेकिन ये केवल परसेप्शन सेट करके एक झूठ को बार-बार बोल के पेपर लीक करा रही है गहलोत की सरकार।
अच्छा, आरएएस आपके बेटे बहू आरएएस कैसे बने, जरा बता दीजिए सच्चाई क्या है,
आरएस मेहनत से बनता है, ये भी बनेंगे।
कैसे बने आप वाले?
2016 मेरा बेटा जो इंजीनियरिंग किया हुआ है, है ना, तो वो और मेरी जो बहू जो हम लेकर के आए आरएस बनने के 12 महीने डेढ़ साल बाद में, वो पहले डॉक्टर बनी है, फिर उसने आरएस, अ, बनने के लिए परीक्षा दी है और 2016 में दी है, जब बीजेपी की सरकार थी तभी इंटरव्यू हुआ है। तो आप बताइए कि मेरे को वो ब्लेम कैसे कर सकते हैं? लेकिन ये करने के लिए कि डोटासरा आरएसएस के खिलाफ बोलता है, बीजेपी के खिलाफ बोलता है, तो इसको चुप कराने के लिए इसके ऊपर पर्सनल एलिगेशन लगा दो, ये, ये तरीका ठीक नहीं है। उन बेटे और बेटियों पे जिनके खिलाफ आप बेवजह से गलत आरोप लगा रहे हो, उनके दिल पे, उनके माँ-बाप के दिल पे क्या गुजरती है? क्या मेरा बेटा मंदबुद्धि है? क्या इंजीनियरिंग करने के बाद में उसने दो ढाई साल बारह महीने दिल्ली में कोचिंग की और बारह महीने डेढ़ साल जयपुर में कोचिंग करके अगर वो, अ, अकाउंट्स ऑफिसर बन गया तो कोई अन्याय हो गया? अगर कोई बच्चा डीयू दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर इकोनॉमिक्स में टॉपर हो और वो अगर तहसीलदार बन गया परीक्षा दे करके, तो क्या वो बेईमान हो गया? वो पेपर लीक से आ गया? और पेपर लीक से आता तो अब तक जेल के सलाखों में होते। और फिर मैं आपके माध्यम से चैलेंज कर रहा हूं, अगर इनमें दम है और गोविंद डोटासरा या उसके परिवार के खिलाफ एक लाल पाई भी आरोप सिद्ध कर दें तो आप मुझे बता देना, मैं यहीं दोबारा आ जाऊंगा, इनको बता दूंगा। तो ऐसे आरोप लगाना, केवल मैं वोकल हूं, मैं बोलता हूं, आरएसएस को घेरता हूं, उनकी सच्चाई बताता हूं, इसलिए गोविंद डोटासरा, अ, को आप, अ, कह दो कि तेरा बेटा 2016 में और बीजेपी की सरकार में इंटरव्यू हुआ, उसके ऊपर आप कह रहे हो। और 2 साल बाद में जब ट्रेनिंग में थे तब मेरी बहू का अगर रिश्ता हुआ, जब जिसको हम जानते ही नहीं, तो, तो उसको भी मैंने करा दिया।
फिर उसकी दूसरी बहन है, वो डॉक्टर है, उसका भाई दिल्ली यूनिवर्सिटी में यहाँ टॉपर है इकोनॉमिक्स में, वो अगर आरएस बनते हैं या सीडीपीओ बनते हैं, आरएस अलाइड बनते हैं, तो वो बेईमान हो गए। तो फिर यही बना लेने बेईमानी करके, इनकी भी डबल इंजन की सरकार है।
तो मतलब तो इंटरव्यू के इंटरव्यू इंटर, इंटरव्यू में जो नंबर मिले,
मेहनत करता है ना मीना जी, मेहनत करता है वो बनता है।
मेहनत करता है वो निश्चित रूप से बनता है, लेकिन इंटरव्यू में जो नंबर मिलते हैं वो इनको नहीं मिल पाते और उनको क्यों मिलते हैं?
हाँ, ये भी बनेंगे। इंटरव्यू में, इंटरव्यू में कौन देता है नंबर? तीन मेंबर बैठते हैं और बीजेपी के समय में सेलेक्ट किए हुए मेंबर इंटरव्यू लेते हैं।
जी।
अगर टैलेंट देख करके नंबर देते हैं तो आप उनको नहीं कह सकते गोविंद डोटासरा का बेटा है या रिश्तेदार है, इसके इतने नंबर कैसे आ गए इसके। और आप बता रहे हो जो नंबर मेरे बेटे या बहू के आए हैं वो नंबर तो सैकड़ों लोगों के आए हैं, तो फिर वो सारे ही बेईमान हैं।
जी।
तो फिर जितने भी नेता हैं उनके जो बेटे और बेटियां या रिश्तेदार बन रहे हैं, तो क्या वो सारे ही बेईमान हैं?
आजकल ठहाके बड़े बहुत युवा पीढ़ी बड़े वीडियो रील्स पर देखती है, कुछ यूथ है जो आपके साथ ठहाके लगाना चाहता है आज इस मंच पर।
नहीं तो टाके तो लगाने ही चाहिए ना।
<laughs> जी, तो
यही हमारा, हमारा देश का भविष्य यही है, ये युवा ही हैं, यही आगे चल कर के नेता बनेंगे, आईएएस बनेंगे, देश के निर्माण में, देश के, अ, जो है वो बनाने में सबकी इनकी बहुत बड़ी भूमिका होगी।
जी, तो राजस्थानी, राजस्थानी से प्रेम करने वाले कुछ बच्चे आइए और ठहाके लगाइए साथ में आइए। हाँ,
मैं डांसर नहीं हूँ, मैं सिंगर नहीं हूँ,
अभी बहुत सारी बातें हैं, है ना? हाँ सर, ये तो ज़रूरी था।
आ, कोई बात नहीं, ब-, ये बच्चे हमारे फ्यूचर हैं, यही सब कुछ है, आने वाला कल यही है, तो इनका जो मन करे वो काम हमको करना। और राजनीति में तो विशेष रूप से जो लोग क्या चाहते हैं वो करना चाहिए।
तो ये डांस,
अगर सफल होना है राजनीति में तो लोग क्या कहते हैं, लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या चाहते हैं, वो ही काम करना पड़ेगा। हम हमारा एजेंडा बना के लोगों के बीच में नहीं जा सकते, उनके एजेंडे को हमको, अ, पूरा करना है।
तो गोविंद जी ये बचपन से ही डांस का शौक था कि राजनीति में जनता के मन से शुरू हो गया?
नहीं नहीं, कभी नहीं। ये, ये डांस मोदी जी ने करा दिया मेरे को। पूछो क्यों?
कैसे?
अगर वो मेरे घर ईडी नहीं आती तो मैं डांस नहीं करता।
हाँ,
मैंने कहा भाई ठीक है, हमने ईमानदारी से काम कर रहे हैं, कोई आए हमारे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हमने कहा भाई चैलेंज,
तो आपने गाड़ी पे चढ़ के डांस किया ईडी को भगाने के।
हाँ क्यों नहीं। कार्यकर्ताओं का मन था कि हम जश्न मनाएं, ये लोकतंत्र का पर्व है और इस पर्व को हंसी खुशी मनाएं। रो रो के चुनाव लड़े उसको लड़ना ही नहीं चाहिए।
जी।
आदमी में दम होना चाहिए, उसमें उत्साह होना चाहिए कि मुझे ये काम करना है तो शौक से करना है, तो मैं समझता हूं कि फिर सफल होता है।
तो गोविंद तो गोविंद जी, ये जो आपका कॉन्फिडेंस है, ये आपके इस विधानसभा चुनाव में जीत के बाद ज़्यादा आया? क्योंकि अक्सर मैंने जैसे पहले कहा कि मुख्यमंत्री जी अशोक जी के रहते हुए जो अध्यक्ष रहे उनके चुनावी नतीजे किस तरह के आए, तो इस चुनाव के परिणाम ने आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाया और आप भी क्या डरे हुए थे?
नहीं नहीं, मैं कभी डरा हुआ नहीं था। डरा हुआ होता तो चार बार एमएलए नहीं बनता और इतना विधानसभा के अंदर बोलता नहीं। जब मैं सरकार में था, मंत्री था, तब भी मैंने वही किया जो जनता चाहती थी, जो सही आने वाली हमारी पीढ़ी के लिए अच्छा है वो काम किया। प्रदेश अध्यक्ष हूं तो पार्टी के लिए वही काम कर रहा हूं कि कैसे पार्टी के लोगों में उत्साह हो और कैसे वो अपनी बात बेबाकी से कहते हुए जनता के बीच में रहें। और पहले मैं वकील था तब भी मेरी बात मैं वैसे ही कहता था जैसे मुझे आज कह रहा हूं और कहनी चाहिए। जो भी काम करो हिना जी, जो भी काम करो बड़ी ईमानदारी के साथ में, बड़ी शिद्दत के साथ में, बहुत ही कॉन्फिडेंट होकर के करो। मैं समझता हूं कि सफलता तभी मिलेगी। आधे अधूरे मन से कोई भी काम कर रहे हो या मन में कुछ है और कर कुछ रहे हो तो रिजल्ट नहीं आएगा।
तो गोविंद जी, इस बार लोकसभा के जब टिकट अब आप लोग फाइनल करने की स्टेज पर हैं, यहाँ पर भी आ, सचिन पायलट ग्रुप को कितनी सीट, आपके गैंग को कितनी सीट, अशोक जी के ग्रुप को कितनी सीट, इसी तरह से डिवाइड होगा?
अभी तो ग्रुप कुछ है ही नहीं ना। ग्रुप तो डोटासरा प्रदेश अध्यक्ष है, टीकाराम जूली नेता प्रतिपक्ष है, ashok gehlot जी पूर्व मुख्यमंत्री हमारे सीनियर लीडर हैं, सचिन पायलट जी जनरल सेक्रेटरी और सीडब्ल्यूसी मेंबर हैं, और तमाम सीनियर जूनियर सब पार्टी के नेता मिलकर के और खड़गे साहब, राहुल जी और सोनिया जी के नेतृत्व में हम लोग काम कर रहे हैं। हमारी पार्टी पूरी तरीके से एकजुट है और सामूहिक रूप से हम फैसले लेते हैं, सामूहिक रूप से काम करते हैं। ग्रुप नाम की कोई चीज Rajasthan में congress पार्टी में कोई दो है ही नहीं, एक ही ग्रुप है जो हमारी पार्टी का ग्रुप है।
तो जो पहले थी वो खत्म हो गई है।
अब पहले ठीक नहीं, मैं तो कहता नहीं, लेकिन आज नहीं है।
मान्य सर, शांति धारीवाल जी का घर, उस समय जो थी वो खत्म हो गई।
अब वो, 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 वो बीती बातों को आप बात करोगे, सौ सौ साल, पचास पचास साल पुरानी, तो यही मोदी जी हैं, उनकी बीती बात पूछना चाहता हूं।
हाँ,
2012 में मुख्यमंत्रियों का एक समूह बना था एमएसपी के ऊपर।
नहीं, हम उसमें नहीं हो।
उस एमएसपी के ऊपर यही चिट्ठी दे रहे थे मनमोहन सिंह जी को कि एमएसपी कानून बनना चाहिए, और आज कह रहे हैं कि एमएसपी से देश बर्बाद हो जाएगा। तो मतलब पीछे की बातों पे जाओगे तो बहुत चीजें आ जाएंगी।
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात कही, आगे बढ़ना चाहिए। आप भी गोविंद जी आगे बढ़ चुके हैं, अब अशोक जी के पीछे पीछे आपको नहीं जाना पड़ता। आजकल आप सचिन जी के करीबी बताए जा रहे हैं।
वो तो हम सबके करीबी हैं, हर हमारे सब हैं, मैं उनका अध्यक्ष हूं।
तो एज ए अध्यक्ष मैं काम कर रहा हूं और वो हमारे सीनियर है, मेरे से पहले sachinpilot अध्यक्ष रहे, तो निश्चित रूप से वो पार्टी संगठन में मेरे से सीनियर हो गए और उम्र में नहीं रहे होंगे, लेकिन पार्टी सीनियर में रह गए। ashokgehlot जी हैं, 50 साल से राजनीति कर रहे हैं, 3 बार सीएम रहे हैं, 3 बार यहाँ पर, अ, जो है वो, अ, मंत्री रहे हैं केंद्र में, तो उनकी सीनियरिटी को कैसे नकार सकते हो? ये हमारे संस्कार है, ये हमारी पार्टी की विचारधारा है कि हम सबको, बुजुर्गों को, सबको उनका अनुभव का, उनका आशीर्वाद लेकर के, उनसे सबसे सलाह करके हम युवाओं को साथ लेकर के आगे बढ़ते हैं और वही काम मैं कर रहा हूँ।
अध्यक्ष के रूप में Govind Singh Dotasra Rajasthan congress को और Rajasthan की जनता को क्या देकर जाना चाहते हैं अपना टेन्योर पूरा करने से पहले?
टेन्योर का तो अभी कोई कैसे कह सकता है, मेरी पार्टी फैसला करेगी, लेकिन हो सकता है इसी टेन्योर में दोबारा आप बुला लो, मैं दोबारा आ जाऊं, इसलिए मैं लास्ट तो नहीं कहता।
उसके लिए आपको अग्रिम शुभकामनाएं।
लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं मेरे पार्टी के लोगों को, मेरे प्रदेश के लोगों को, युवाओं को भी मैं इस चैनल के माध्यम से ये कहना चाहता हूं कि देखिए, जो देश की संपूर्ण घटनाएं हैं, जो देश में घटित हो रहा है, उसको पूरे को मनन मंथन करें, सोचें, समझें, हमारा इतिहास देखें, पार्टी की विचारधारा देखें, हमारा संविधान देखें कि जिस पार्टी की विचारधारा संविधान को मजबूत करने वाली हो, लोकतंत्र को मजबूत करने वाली हो, उस पार्टी को आप आगे बढ़ाइए। जो संविधान को कमजोर करते हैं, जो लोग, अ, नफरत फैलाते हैं, उन लोगों से सावधान रहने की आवश्यकता। और अब समय आ गया है कि जब थोते और झूठे जुमले और, अ, थोते वादे करने वाले लोगों को सबक सिखाने का, क्योंकि आप देखिए कि जो कहते हैं वो करना चाहिए। मोदी जी ने कहा था कि महंगाई कम करूंगा, किसान की आमदनी दोगुनी करूंगा, नहीं कर पाए।
गोविंद जी, गोविंद जी, ये तो आपका संदेश है Rajasthan की जनता के नाम, आपकी पार्टी के कार्यकर्ताओं के नाम।
जी
जैसे आपने अपने विधानसभा क्षेत्र लक्ष्मणगढ़, यहाँ बैठी जितनी हमारी जनता है और हमारे जो दर्शक देख रहे हैं, अपने विधानसभा क्षेत्र में Govind Singh Dotasra जी ने जितने काम कराए वो अद्वितीय है, बहुत ज़्यादा काम कराए। अपने, अ, जो विधानसभा क्षेत्र के हॉस्पिटल को जिला अस्पताल का दर्जा, रोड, एट्सेट्रा, बहुत सारे काम हैं।
जी जी
मेरा सवाल आपसे ये है कि आप congress को बतौर अध्यक्ष क्या दे सकते हैं, क्या देना चाहते हैं? आपका सपना क्या है कि मैं अध्यक्ष और मेरे अध्यक्ष काल को इसलिए याद किया जाए?
मेरा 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 सपना यही है कि ये जो झूठे वादे करते हैं, जुमले गढ़ते हैं, देश को नुकसान कर रहे हैं, लोकतंत्र को कमजोर कर रहे हैं, इनसे देश को छुटकारा दिलाने के लिए ईमानदारी के साथ में कड़ी मेहनत करनी चाहिए, अपनी बात स्पष्ट रूप से जो सही बात है वो रखनी चाहिए और मेहनत करके लोगों का दिल जीतना चाहिए। प्रजातंत्र तभी मजबूत होगा।
कैसे लोगों का दिल जीतेंगे Govind Singh Dotasra जी, जब अपने समाज का ही दिल जीत नहीं पाए?
जैसे मैं जीत रहा हूं,
आपकी पार्टी के पिछले अभी हाल ही के जो मंत्री थे लालचंद कटारिया, सुरेश चौधरी, मिर्धा परिवार सब छोड़कर चले गए।
कौन नहीं जीत पाए?
आपसे आपका समाज ही नाराज है।
सब नहीं, वो सब नहीं है, वो सब नहीं है। वो आज की तारीख में किस पद पे थे सबको पता है। और कल राहुल कस्वां ने ज्वाइन किए, परसों विजेंद्र जी ने किए, बीजेपी के वर्तमान सांसद, सीटिंग सांसद ज्वाइन कर रहे हैं, उसकी बात नहीं करेंगे। हर जो लोग अभी किसी पद पे नहीं है उनकी बात करेंगे। तो ये देखो परसेप्शन सेट करने का तरीका है बीजेपी का कि कुछ लोगों से बातें करो, किसी को डराओ, धमकाओ, पुचकारो, बहलाओ, जो कुछ भी करो, और उसके बाद में थोड़ा बहुत करके एक इवेंट मैनेजमेंट कर दो, पार्टी ज्वाइनिंग का करने का, जिससे लोगों में ये हो जाए ये लो पता नहीं क्या हो गया। आप बताइए, परसों जो घटना घटी, उन्होंने जिनको ज्वाइन कराया, कल क्या एक सीटिंग एमपी ज्वाइन कर रहा है, ये बड़ी बात नहीं है। परसों जो सीटिंग एमपी कर रहा था वो बड़ी बात नहीं है, उसकी बात कोई नहीं करेगा। और ये बात करेंगे देखो साहब आपका पंचायत समिति का मेंबर चला गया, तो जो नेता जिसने टिकट दी थी वो जाएगा उसके साथ।
आपके पूर्व मंत्री गए हैं, पूर्व सांसद गए हैं, पूर्व मंत्री गए हैं।
हाँ है ना, अभी नहीं है ना, हम तो अभी हैं, वो आ रहे हैं।
हाँ, तो तो वो क्यों छोड़ के जा रहे हैं?
हमारे में और उनमें फर्क है, हमारे में और उनमें मैं बता देता हूँ फर्क है।
वो क्यों छोड़ के जा रहे हैं?
वो डरा धमका करके ला रहे हैं और हमारी आइडियोलॉजी से, हमारे नेतृत्व से प्रभावित होकर के वहां से लोग आ रहे हैं।
तो राहुल कस्वां, राहुल कस्वां आपके पास आपके आइडियोलॉजी की वजह से आए हैं।
तो ला रहे हैं और आ रहे में फर्क है। हाँ बिल्कुल, आइडियोलॉजी और उनके यहाँ घुटन महसूस हुई, किसान परिवार था, उसको उनको क्रेस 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 कर रहे थे, तब जाकर नहीं टिकट क्यों कटा आप बताओ, क्यों बताइए, आप बताइए।
टिकट कटने के बाद ही घुटन महसूस हुई उन्हें। टिकट कटने के बाद ही घुटन महसूस हुई। आप बताइए क्यों कटा? पार्टी, पार्टी किसी भी को भी टिकट दे सकती है,
वो कह रहे हैं कि जो व्यक्ति दस दिन पहले मुझे ये कह रहे हैं कि आप तो बहुत अच्छे हो, जिनकी टिकट काटनी थी एमपी की उनको एमएलए दे दिया गया था।
तो संगठन में काम करेंगे, संगठन में काम करेंगे। अगर टिकट नहीं दिया इसका मतलब
कौन कौन वो कह रहे हैं कोई सुनने वाला नहीं, बात करने वाला नहीं है, डिक्टेटरशिप है और किसान को क्रेज किया जा रहा है। तो किसान का बेटा तिल में ला गया, उसने कहा राहुल जी अच्छे हैं, congress अच्छी है, congress की जो है वो विचारधारा अच्छी है, इसलिए मैं congress में आना चाहता हूं। तो वो आ रहे हैं और ये ले रहे हैं जबरदस्ती, इनमें फर्क है।
तो राहुल कस्वां के चूरू में congress पार्टी में आने से आपकी चूरू की सीट कुछ सुरक्षित मानते हैं?
शुरू नहीं, पूरा परसेप्शन पूरा बनता है। लोगों में ये होता है कि भाई जो जिसके पिताजी चार बार एमपी, जो खुद दो बार एमपी, छह बार का एमपी क्यों आ रहा है, क्यों जा रहा है, ये बात लोगों को समझ में आती है कि इसका मतलब किसानों के लिए, दलितों के लिए बीजेपी में कोई जगह नहीं है, वहां डिक्टेटरशिप है।
डोटासरा जी, आप तो डोटासरा जी, डोटासरा जी आप तो बहुत साधारण परिवेश से खुद हैं, आपके पिताजी टीचर थे, आपके यहाँ राजनीति में कोई नहीं था, आपने राजनीति में आकर अपनी जगह बनाई और इतना बड़ा मुकाम हासिल किया कि आप प्रदेश अध्यक्ष बने और अच्छा काम कर रहे हैं।
जी बिल्कुल।
जब आप जैसे लोगों को किसी भी राजनीतिक दल में मौका मिलता है तभी स्थापित कर पाते हैं। एक ही परिवार राहुल कस्वां का पिछले 30 साल से चूरू जिले की राजनीति पर क्षत्रप बना हुआ है। आप क्यों नहीं चाहते कि किसी दूसरे को टिकट मिले वहां पर?
आप बताइए, जो खेल में अच्छा कर रहा है वो राजनीति में क्या लेने आ रहा है बताओ आप। उसको खेल में देश का नाम रोशन करना चाहिए। ये राजनीति के माध्यम से सेवा कर रहे हैं तो इनको राजनीति करने देना चाहिए। आप जबरदस्ती किसी को उठा करके किसी को क्रेज करने के लिए किसी ऐसे चेहरे को लाते हैं जिसका कोई राजनीति में इंटरेस्ट ही नहीं है।
तो कृष्णा पूनिया क्या कर रही है आपके यहाँ?
आप बताइए देवेंद्र झाझड़िया का क्या इंटरेस्ट है? वो हमारा अच्छा है, किसान कौम का बेटा है, अच्छा खिलाड़ी है, लेकिन वो अच्छा राजनीतिज्ञ नहीं है।
आप जब कृष्णा पूनिया को
वो समाज की सेवा खेल के माध्यम से ऊंचाइयां छू सकता है, लेकिन राजनीति के माध्यम से जो आदमी 40 साल 45 साल से जो सेवा कर रहा है उसको तो आप काम नहीं करने देंगे और उसको क्रेज करने के लिए ऐसे व्यक्ति को लाएंगे जिनका इंटरेस्ट ही नहीं है, जो राजनीति की एबीसीडी नहीं जानता।
डोटासरा जी, कृष्णा पूनिया को इसी चूरू जिले में जब आप खिलाड़ी को लेकर आए थे तब ये बात नहीं समझ में आई थी आपको?
नहीं लाए थे, वो तो आना चाहे तो ये भी आना चाहे तो कौन मना कर रहा है, लेकिन हम किसी को नुकसान करके किसी को क्रेज करके नहीं ला रहे थे। उनकी इच्छा हुई कि मैं राजनीति के फील्ड में आना चाहती हूँ, वो राजनीति के फील्ड में आ गई। कहाँ दिक्कत आ रही है?
तो कृष्णा पूनिया की इच्छा हुई, लेकिन देवेंद्र झाझड़िया की इच्छा नहीं हो सकती क्योंकि वो बीजेपी में आ रहे हैं। देखिए, एक बात तो है गोविंद सिंह Govind Singh Dotasra जी,
नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सीटिंग एमपी को इसलिए काट रहे हो कि ये किसान की बात उठाता है, ये किसान परिवार से आता है, इसलिए इसको क्रेज करना है।
तो आपको लगता है कि 30 साल तक एक ही परिवार रहा और 30 साल उसी परिवार को रहना चाहिए?
वो तो वो तो वो तो वो तो आप किसमें नहीं है बताओ आप। जो काम जो करने वाला जो व्यापारी है उसकी दुकान आगे नहीं बढ़ेगी क्या? राजनीति में सेवा करने वाला, आप मैं, मैं, मेरी बात समझिए, जो व्यक्ति एक, मैं एक राजनीति में हूं, लेकिन मेरे परिवार के 10 मेंबर लोगों की सेवा करते हैं तब मैं सफल हो पा रहा हूं। अगर मैं अकेला ही रहूं और मेरी धर्मपत्नी मान लो कोऑपरेट नहीं करे, मेरा बेटा कोऑपरेट नहीं करे, मेरे परिवार के लोग आए गए का सम्मान नहीं करें, उनके उनके नहीं जाएंगे तो फिर कैसे होगा?
तब तो, तब तो वैभव गहलोत को भी चुनाव लड़ना चाहिए।
इसका मतलब यह है,
तब तो वैभव गहलोत को भी अध्यक्ष के रूप में आप चुनाव लड़ाने की पैरवी कर रहे होंगे।
नहीं, वो तो लड़ेंगे तो पार्टी कहेगी तो लड़ेंगे, पार्टी नहीं कहेगी तो नहीं लड़ेंगे।
अध्यक्ष के रूप में आप क्या चाहते हैं?
नहीं, वो तो पार्टी तय करती है ना, हमारे यहाँ तो हम तय नहीं करते। हमारे यहाँ जो भी
आपकी तरफ से, आपकी तरफ से लिस्ट जाती है कि दिल्ली से लिस्ट आती है?
नहीं, हमारी तरफ से भी जाती है, जो हमें अच्छा लगता है जहां पर उसका नाम भेजते हैं हम।
जी, तो वैभव गहलोत का नाम आपने भेजा कि नहीं?
मैं वो तो पार्टी को भेजने वाली बात मैं मीडिया में क्यों बताऊंगा, मीडिया वाली बात बताऊंगा।
<laughs> बहुत बहुत शुक्रिया Govind Singh Dotasra जी।
जी जी नमस्कार, thank you,
बहुत सारी और बातें हैं आपसे करने की और बहुत अच्छा लगा। आप जितना Govind Singh Dotasra की ताकत है कि आप मुखर होकर बोलते हैं, आप जाट समाज के दबंग नेता के रूप में अपनी पहचान बना रहे हैं।
thank you.
बस आप ये सवाल का और जवाब दे दीजिए दर्शक जो आपको देख रहे हैं कि आप जाट नेता हैं कि पूरे प्रदेश के?
देखिए, मैं जिस पार्टी में हूं वहां पर जाति का कोई महत्व नहीं है, विचारधारा प्रमुख होती है और संविधान को मानते हैं। भारत के संविधान में 36 कौम को साथ लेकर के चलने वाला congress का सच्चा कार्यकर्ता होता है और मैं 36 कौम को साथ लेकर के चलता हूं। केवल एक जाति विशेष का होने की वजह से राजनीति में नहीं हूं, मैं सबको साथ लेकर के चलता हूं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया,
ठीक है कि किसी कॉन्स्टिट्यूंसी से आप आते हो तो वहां पर पार्टी जब आपको मौका देती है तो कोई जाति विशेष का कारण बन जाता होगा और बनता होगा, मैं उसको इनकार नहीं करता, लेकिन अगर आप 36 कौमों का दिल जीतोगे तभी आप राजनीति कर पाओगे, एक जाति विशेष से आप कोई राजनीति नहीं कर पाओगे।
बहुत बहुत शुक्रिया Govind Singh Dotasra ji news 24 पर आने के लिए, इतना समय निकालने के लिए।
Thank you.
और जैसा कि उन्होंने कहा कि वो जाट नेता से ज़्यादा पूरे प्रदेश के नेता हैं, प्रदेश के अध्यक्ष हैं, लेकिन लोकसभा के जंग दंग में, लोकसभा के दंगल में वो पूरे प्रदेश के लिए मेहनत करना चाहते हैं। सिर्फ सीकर लोकसभा क्षेत्र तक अगर उन्हें सीमित कर दिया गया पार्टी आला कमान की तरफ से, तो जो उनकी ऊर्जा है, जो उनकी ताकत है, जो कार्यकर्ताओं में मोटिवेशन भरने का वो काम करते हैं, वो उनके लोकसभा क्षेत्र तक सीमित रह जाएगा। जैसे विधानसभा में भी हुआ था कि प्रदेश अध्यक्ष के रूप में वो पूरे प्रदेश में जाने की बजाय सिर्फ अपने विधानसभा क्षेत्र तक सीमित हो गए थे। तो ये पार्टी आला कमान को भी सोचने की ज़रूरत है कि लोकसभा की जंग में अगर उन्हें 25 की हैट्रिक जो बीजेपी बनाने की तैयारी कर रही है, उससे उन्हें कहीं अपनी जगह बनानी है congress को, तो वो किस रणनीति पर बनानी है और अपने अध्यक्ष की बात को कितनी तवज्जो देनी है। News24 पर मंथन का ये सिलसिला बड़े राजनीतिक दिग्गजों के साथ जारी रहेगा।